हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आपका स्वागत है आपके परिवार Study technique में। तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है अच्छे होंगे और अपनी तैयारी अच्छी कर रहे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे ctet math numerical portion पढ़ेंगे, पैडागोजी नहीं पढ़ेंगे दोस्तों, पैडागोजी आप लोगों ने पढ़ा होगा, न्यूमेरिकल पढ़ेंगे। ये हमारा न्यूमेरिकल 2012 में पूछा गया था दोस्तों, ठीक है। जितने क्वेश्चन है ये प्रीवियस ईयर पेपर से लिए गए हैं, तो 2012 के जो क्वेश्चन हैं लिए गए हैं, आप उसको जाकर के गूगल से पेपर डाउनलोड करके आप देख सकते हैं। तो देखिए जो क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे उसी को हमने यहाँ से यहाँ पर लिया है। तो देखिए दोस्तों पहला क्वेश्चन हमारा है, इसमें पहला क्वेश्चन है एक समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई आठ सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर, इसका परिमाप बताइए। इस क्वेश्चन को आप लोग पहले हल करिए तब हम बताते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है आप लोगों ने वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन को हल कर लिया होगा। तो अब देखिए हमारा दिया था पहला ऑप्शन अट्ठाईस सेंटीमीटर, दूसरा अठारह सेंटीमीटर, तीसरा हमारा बीस सेंटीमीटर, चौथा हमारा चौबीस सेंटीमीटर। तो क्वेश्चन हम देखिए पढ़ते हैं क्या है। एक समचतुर्भुज दिया है, देखिए यहाँ पर हमने एक बना दिया समचतुर्भुज, उसका एक विकर्ण दिया है आठ सेंटीमीटर, ये बड़ा वाला विकर्ण आठ सेंटीमीटर और छोटा वाला विकर्ण हमको दिया छः सेंटीमीटर। यहाँ तक क्लियर हो गया। तो आपको इसका परिमाप बताना है। परिमाप मीन्स बाहरी लंबाई, बाहरी लंबाई मत, मतलब क्या हो गया कि परिमापित आप, आप लोग जानते हैं ये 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 इन सभी का योग आपको बताना है, ठीक है। तो कैसे होगा, इसको आपने लगा लिया होगा, तो अब देखिए हम बताते हैं। अब देखिए इसके लगाने के दो तरीके हम बताएंगे, ठीक है, और जो तरीका आपको अच्छा लगेगा उस तरीके से आप लोग लगाइएगा। देखिए पहला तरीका क्या है कि हम डी वन बराबर मान लिए डी वन बड़ी बड़ा वाला ये है, इसको हम मान लिए डी वन, और डी टू हमारा छोटा वाला विकर्ण है, ये मान लिए विकर्ण डी टू, ठीक है। तो माना डी वन बराबर आठ सेंटीमीटर, डी डी, डी टू बराबर छः सेंटीमीटर, ठीक है। अब देखिए समचतुर्भुज की भुजा का सूत्र हमारा होता है एक बट्टे दो under root D one square plus D two square. तो अब देखिए एक बट्टे दो डी वन का मान होगा आठ स्क्वायर प्लस छः का स्क्वायर, तो एक बट्टे दो आठ का वर्ग हो जाएगा चौंसठ, छः का वर्ग हो जाएगा छत्तीस, तो हमारा कितना हो जाएगा एक बट्टे दो चौंसठ प्लस छत्तीस बराबर एक बट्टे दो गुणे अंडर रूट सौ। तो बराबर हमारा कितना हो जाएगा एक बट्टे दो, देखिए यहाँ पर हो जाएगा एक बट्टे दो गुणे दस बराबर हमारा हो जाएगा पाँच सेंटीमीटर। तो पाँच सेंटीमीटर हमारा क्या आ गया दोस्तों, ये भुजा आ गया। देखिए पाँच सेंटीमीटर जो आया ये आपका इसका भुजा आया, समचतुर्भुज की एक भुजा की लंबाई आपका आ गया पाँच सेंटीमीटर। तो एक भुजा की लंबाई अगर हमारा पाँच सेंटीमीटर आ गया तो ये भी हमारा हो जाएगा पाँच, ये भी हमारा हो जाएगा पाँच और ये भी हमारा हो जाएगा पाँच हो जाएगा ना, तीनों पाँच पाँच हो जाएगा। तो परिमाप क्या हो जाएगा, पाँच धन पाँच धन पाँच धन पाँच या पाँच गुणे चार कर सकते हैं। तो परिमाप हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, तो परिमाप हो जाएगा चार गुणे पाँच बराबर बीस सेंटीमीटर। ये देखिए आपको पहला तरीका है। तो मान लीजिए अगर आपको ये सूत्र एग्जाम में नहीं याद है तो इसमें क्या होगा कि ये सूत्र अगर नहीं याद होगा तो आप एग्जाम इसको नहीं कर पाएंगे, क्लियर सी बात है। लेकिन एक तरीका और है कि बिना सूत्र याद किए हम कैसे लगा सकते हैं। देखिए दूसरा तरीका अगर हम देखें तो यहाँ देखिए समचतुर्भुज बना है आपका, बना है। चलिए अब देखिए ये हमारा आठ सेंटीमीटर था और ये छः सेंटीमीटर है। तो ये बताइए हमारा एक प्रमेय होता है कि समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को बराबर भागों में काटते हैं व परस्पर नब्बे अंश का कोण, मतलब इन दोनों के बीच का कोण कितने अंश का हो जाएगा, नब्बे। और ये पूरा विकर्ण अगर आठ सेंटीमीटर हो जाएगा और ये विकर्ण पूरा छः सेंटीमीटर हो जाएगा तो ये एक दूसरे को, ये हमारा आधे पर काटेगा चार सेंटीमीटर पर और ये आधे पर काटेगा तीन सेंटीमीटर पर। तो देखिए इस प्रकार का एक चित्र हमारा बन जाएगा, इस प्रकार देखिए चित्र बन जाएगा हमारा। अगर इसको देखिए यहाँ त्रिभुज देखिए ए ओ बी, इस वाले त्रिभुज को ले लिया जाए यहाँ पर ए ओ बी को, तो इस टाइप का हमारा चित्र बन रहा है। मतलब कोण ओ जो हमारा है वो नब्बे अंश का है। यहाँ तक तो समझ गए होंगे ना। देखिए कोण ओ बराबर नब्बे अंश देखा जाए त्रिभुज ए ओ बी में कोण ओ बराबर नब्बे अंश, ये कोण नब्बे अंश हो जाएगा। अब पाइथागोरस प्रमेय अगर इसमें लगाएंगे तो आपका क्या होता है, कर्ण का वर्ग मतलब ए बी का वर्ग बराबर लंब का वर्ग ओ ए का वर्ग प्लस ओ बी का वर्ग। तो अब देखिए अगर पाइथागोरस प्रमेय ये होता है ना, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। अब कर्ण हमारा है ए बी, ए बी का वर्ग बराबर हो जाएगा लंब का वर्ग, लंब हमारा देखा जाए तो तीन, तीन का वर्ग प्लस चार का वर्ग। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखिए यहाँ ए बी बराबर हमारा आ जाएगा, क्या हो जाएगा, तीन का वर्ग हो जाएगा नौ और चार का वर्ग हो जाएगा सोलह, तो ए बी बराबर हो जाएगा कितना, अंडर रूट पच्चीस। ए बी मान कितना आ गया, अंडर रूट पच्चीस। और अंडर रूट पच्चीस का अगर वर्गमूल निकालेंगे तो पाँच गुणे पाँच हो जाएगा, तो हमारा पाँच बाहर आ जाएगा। तो हमारा ए बी बराबर अगर देखेंगे ए बी की लंबाई कितनी आ गई, पाँच सेंटीमीटर। और ए बी हम माने किसको भैया, देखिए थोड़ा ए बी, ए बी आप माने किसको हैं, इसको। ये हमारा आ गया पाँच सेंटीमीटर, तो ये भी हमारा पाँच हो जाएगा, ये भी हमारा पाँच और ये भी हमारा पाँच हो जाएगा। तो हमारा परिमाप निकल जाएगा कितना, पाँच गुणे चार बराबर बीस सेंटीमीटर। ये हमारा आपका आंसर आ गया। तो क्लियर हो गया आपका ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन क्लियर हो गया। चलिए तो आपका ये क्वेश्चन क्लियर हो गया, कितना आया, बीस सेंटीमीटर। अगर हम ऑप्शन देखा जाए कौन सा सही होगा यहाँ पर, तो देखिए इसका ऑप्शन सही होगा ऑप्शन नंबर सी बीस सेंटीमीटर। ठीक, अब देखिए आगे हम देखते हैं और क्वेश्चन को।
और क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए लिखा है एक आयत की लंबाई एल और उसकी चौड़ाई लंबाई की आधी है, इस आयत का परिमाप क्या होगा यदि उसकी लंबाई दुगुनी कर दी जाए एवं उसकी चौड़ाई को समान रखा जाए। ऑप्शन ए बराबर तीन एल, ऑप्शन बी बराबर चार एल, ऑप्शन सी पाँच एल, ऑप्शन डी छः एल। तो इस क्वेश्चन को आप लोग लगाइए पहले, देखिए कितना आंसर आता है। वीडियो को पॉज करिए और इसको लगाइए। तो दोस्तों आप लोगों ने इस वीडियो को पॉज करके लगा लिया होगा। देखिए हमको दिया है एक आयत है और उसकी लंबाई जो है एल है और उसकी चौड़ाई उसकी लंबाई की आधा है, तो उसकी चौड़ाई ये होती है आयत की। आयत ये बना देखिए, अगर ये वाले आयत में देखें तो लंबाई एल मान लीजिए, चौड़ाई एल बाई टू हो जाएगी। दिया, दिया है कि एक आयत है, फिर अब देखिए इतना दिया है। अब देखिए, अब देखिए बोला है कि इस आयत का परिमाप क्या होगा, किस आयत का, उस, उसकी लंबाई दुगुनी कर दिया, मतलब इस आयत की लंबाई अगर दुगुनी कर दी, एक आयत इसमें और इतना बड़ा कर दिया जाए तो इसकी लंबाई क्या होगा, एवं उसकी चौड़ाई समान, चौड़ाई जितना है उतने रखा जाए, लंबाई दुगुनी कर दी जाए तो इसका परिमाप क्या होगा, आपसे यही पूछा है। तो देखिए यहाँ इस वाले फिगर में आप लोग अगर देखिए, इस वाले फिगर में तो एक आयत हमारा इतना था पहला वाला, और एक आयत की लंबाई दुगुनी कर दी, यहाँ पर एक आयत और लगा दिए तो यल हो गया, यहाँ पर यल हो गया, और यहाँ पर क्या हो गया, यल बाई टू हो गया। ठीक है, अब देखिए अगर हम परिमाप निकालें तो लंबाई हमारा टू एल हो जाएगी, लंबाई क्या हो जाएगी, टू एल हो जाएगी ना, लंबाई टू एल हो गई, क्या हो गई टू एल, और चौड़ाई कितना हमारा हो गया देखो एल बाई टू। ठीक है, चौड़ाई कितना हो गया एल बाई टू। अब देखिए चौड़ाई हो गया हमारा एल बाई टू, लंबाई हो गया टू एल, तो हमारा देखिए इसका परिमाप क्या हो जाएगा, चौड़ाई टू, टू इंटू चौड़ाई लंबाई प्लस चौड़ाई, तो अब two into two L plus L by two. अब दो हमारा यहाँ हो जाएगा एल के, यहाँ देखिए एल का बटा एक कर देंगे तो हमारा कितना हो जाएगा two L upon one plus L by two. तो अब देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर जब इसका लासा लेंगे तो कितना आ जाएगा, दो लासा आ जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा फोर एल, यहाँ हो जाएगा प्लस एल, ये तो कर लेंगे ना आप लोग, और दोनों को जोड़ देंगे तो हमारा आ जाएगा पाँच एल बटे दो, दो से दो जाएगा कट, हमारा आ जाएगा कितना पाँच एल। ये आपको समझ में आ गया कैसे आया, ठीक है। अब देखिए आगे देखते हैं, आगे अगर देखा जाए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन सही होगा। फाइव एल देखिए, five L option number C है तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, हमारा आगे क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अब देखिए ये क्वेश्चन को पढ़िए आप लोग और इसको करिए पहले, चलिए इसको क्वेश्चन करिए।
दोस्तों उम्मीद है कि आप लोगों ने इसको पढ़ लिया होगा। देखिए इसमें एक फिगर भी है, इसको भी देख लीजिए। ये फिगर, ये फिगर है और वो क्वेश्चन है। तो दोस्तों आप लोगों ने वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को कर लिया होगा, तो चलिए हम शुरू करते हैं। देखिए दी गई आकृति समान आकार के पांच वर्गों से मिलकर बनी है। आकृति का क्षेत्रफल 180 वर्ग सेंटीमीटर है। आकृति का परिमाप सेंटीमीटर में ज्ञात कीजिए क्या होगा। आपको क्या पूछा है, आकृति का परिमाप 48, 36, 72, 45 वर्ग सेंटीमीटर में क्या होगा। मतलब आपको देखिए इतना बड़ा दिया ये चित्र, ये चित्र में देखिएगा, ये चित्र 1 2 3 4 5, पांच आकृति दिया है और पांचों वर्ग है, सभी का क्षेत्रफल आपस में बराबर है। छोटे छोटे वर्ग हैं, सबका क्षेत्रफल आपस में बराबर है, सबका क्षेत्रफल आपस में बराबर है। तो दे यह है पांच वर्ग का क्षेत्रफल 180 सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो एक वर्ग का क्षेत्रफल 180 बट्टे पाँच हो जाएगा, बराबर हमारा हो जाएगा 36 सेंटीमीटर स्क्वायर। एक वर्ग का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, 36 सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया। ये काट देंगे तो 5 से काटेंगे 36 आएगा ना, 180 को। चलिए यहाँ तक हो गया। अब देखिए, अब देखिए एक वर्ग का क्षेत्रफल, अगर वर्ग यही होता है आपका, ये बताइए एक वर्ग यही से बनता है, ये इस वर्ग का आपको क्षेत्रफल दिया है कितना, 36। अब मान लो वर्ग की भुजा ए है, तो भुजा का वर्ग बराबर हमारा वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा का वर्ग, और भुजा का वर्ग का मान हमको दिया 36 दिया है ना, तो ए बराबर अगर हम मान लिए ए भुजा को ए मान लिए तो ए बराबर हमारा अंडर रूट छत्तीस हो जाएगा ना, कोई दिक्कत? अरे भुजा के जगह पर जब ए रख देंगे तो ए बराबर अंडर रूट छत्तीस हो जाएगा, तो ए बराबर अंडर रूट छः गुणे छः हो जाएगा, तो छः गुणे छः का अंडर रूट निकाल लेंगे तो ए बराबर कितना आ जाएगा, छः सेंटीमीटर। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखिए जब ए बराबर हमारा छः सेंटीमीटर आ गया, मतलब अब देखिए ध्यान दीजिए, पहले क्वेश्चन को देख लेते हैं। यहाँ ये हमारा वर्ग कितना बड़ा बनाए थे, इसको वर्ग बनाए थे ये, इसका मान आ गया आपका देखिए छः सेंटीमीटर। और ऐसे हमारे कितने हैं अगर देखा जाए तो ऐसे एक साथ एक साथ लगे कितने, पांच वर्ग हैं। अगर ऐसे अगर आप सीधा कर लेंगे तब भी आपका आंसर सेम आएगा। देखिए पांच वर्ग लगे हैं और इन पांचों का पूछा है ये लंबाई प्लस ये लंबाई प्लस ये लंबाई प्लस ये लंबाई, मतलब परिमाप जानते हैं ना आप लोग, बाहरी माप पूछा है। तो यहाँ देखिए अगर हम देखें इस क्वेश्चन में तो एक वर्ग की लंबाई हमारा छः सेंटीमीटर आ गई, इसकी लंबाई छः सेंटीमीटर, इसकी लंबाई छः सेंटीमीटर, इसकी लंबाई छः सेंटीमीटर, इसकी लंबाई छः सेंटीमीटर, इसकी लंबाई।
यहाँ तक क्लियर हो गया, छः सेंटीमीटर आ गई। अब देखिए इसकी भी लंबाई छः आएगी, इसकी भी लंबाई छः आएगी, इसकी लंबाई छः आएगी, इसकी लंबाई छः आएगी, इसकी लंबाई छः, इसकी लंबाई। अगर आपको क्वेश्चन यहाँ तक इसके बाद नहीं समझ में आ रहा तो आपका करिए सबको जोड़ लीजिए, सबको जोड़ लेंगे तो भी आपका आंसर सेम आएगा दोस्तों, ठीक है। तो देखिए दोस्तों इसको क्या करेंगे, अब देखिए क्या हो जाएगा हमारा, पहले में छः गुणे तीन, छः गुणे दो, छः गुणे दो, छः गुणे दो, छः गुणे तीन, मतलब परिमाप बराबर बाहरी भुजाओं का योग। अब देखिए कैसे, अब देखिए पहला, देखिए पहला फिगर, पहला फिगर में कितना हमारा बाहरी परिमाप, बाहरी भुजा कितना, एक भुजा बाहरी, दो भुजा बाहरी, तीन भुजा बाहरी, तो छः गुणे तीन हो गया। दूसरी वाले में देखिए दो भुजा, छः गुणे दो। तीसरे में देखिए एक भुजा ये, एक भुजा ये, दो भुजा। चौथी वाले में देखिए एक भुजा ये, एक भुजा ये, पांचवी वाले में देखिए एक भुजा ये, एक भुजा ये, एक भुजा ये, तीन भुजा। तो वही हम देखिए यहाँ पर किए हैं आपके साथ में, छः गुणे तीन, छः गुणे दो, छः गुणे दो, छः गुणे दो, छः गुणे तीन। अब देखिए अगर आपको नहीं समझ में आए तो आप क्या करिएगा, यहाँ से इसकी लंबाई, इसकी लंबाई, इसकी लंबाई, इसकी लंबाई, इसकी लंबाई, इसकी सबकी जोड़ लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। तो आप देखिए इसको जब हम हल करेंगे तो यहाँ पर देखिए छः गुणे तीन बराबर अट्ठारह, छः दूना बारह, छः दूना बारह, बारह अट्ठारह, सबको जोड़ देंगे तो आ जाएगा हमारा बहत्तर सेंटीमीटर, हमारा क्या हो जाएगा, परिमाप हो जाएगा। अगर हम बहत्तर सेंटीमीटर देखेंगे कौन सा आंसर सही हो जाएगा दोस्तों, तो बहत्तर सेंटीमीटर ऑप्शन नंबर बी देखिए यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। ये समझ गए आप लोग। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए हमारा क्या है कि तिरसठ हजार छः सौ छः में छः के स्थानीय मानों का योगफल क्या है। तो अब देखिए क्या हमारा है, छः का स्थानीय मान का हमको योगफल निकाला है। तो देखिए तो छः गुणे एक बराबर छः, छः गुणे एक सौ बराबर सौ और छः गुणे एक हज़ार बराबर एक हज़ार। तो देखिए हमारा इतना तो समझे आपको आता है, यहाँ पर कर लेंगे, सबको जोड़ लेंगे तो हमारा आ जाएगा आंसर। और दोस्तों जो अभी हम जो, जो आपने स्क्रीन पर क्वेश्चन देखा है, अगर उसका आंसर देखिए वो क्वेश्चन भी हम करेंगे, उस क्वेश्चन को भी अभी हम करेंगे, लेकिन उस क्वेश्चन को सबसे लास्ट में करेंगे क्योंकि उसके पहले कुछ क्वेश्चंस हैं जिनको समझाना ज़रूरी है दोस्तों। तो इस वीडियो को पहले लास्ट तक उसको देखिएगा, वो क्वेश्चन भी आपका लिया गया है। अब देखिए ये क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट है, दिया है एक गुणे एक बराबर एक, ग्यारह गुणे ग्यारह बराबर एक सौ इक्कीस, एक सौ ग्यारह गुणे एक सौ ग्यारह बराबर बारह, एक बारह हज़ार तीन सौ इक्कीस। तो आपको पाँच देखिए ये निकाला ग्यारह हज़ार एक सौ ग्यारह बराबर और गुणे ग्यारह हज़ार एक सौ ग्यारह बराबर क्या, तो कैसे आएगा। तो देखिए अगर हम देखें तो एक गुणे एक बराबर हमारा एक आ गया, यहाँ तक सही है। ग्यारह गुणे ग्यारह बराबर आपसे एक, आपका एक सौ इक्कीस कैसे आया। देखिए ग्यारह हमारा है, ये है, ग्यारह, ठीक है, तो ग्यारह एक लिख लिए यहाँ पर, चलिए, और ठीक इन दोनों को जोड़िए कितना आया दो, और फिर इसको जो लिख लीजिए एक, ठीक है। मतलब क्या करें, पहले इसको लिखिए, ठीक है, फिर इन दोनों को जोड़िए, फिर एक को छोड़ दीजिए, फिर इसको लिख लीजिए। कुछ समझ में आया? नहीं आया, फिर से बता रहे हैं। देखिए अभी इस वाले में आपका क्लियर कराते हैं। देखिए तीन बार एक है, तीन बार एक है, मतलब एक सौ ग्यारह गुणे एक सौ ग्यारह है, तो इस तीन बार एक वाले को लिख लीजिए। पहले हम क्या लिखेंगे, एक लिखेंगे, एक हो गया। इन दोनों को जोड़िए कितना आ गया आपका, दो आ गया, हो गया। फिर इन तीनों को जोड़िए कितना आ गया, तीन आ गया। फिर तीन ये हो गया। फिर इसके बाद एक छोड़, इसको छोड़ दीजिए, इसको इन दोनों को जोड़िए कितना आ गया, दो आ गया। फिर उसको छोड़ दीजिए कितना आ गया, एक आ गया। यही हमारा आंसर हो गया। देखिए यही आंसर दिया है, फिर से बताते हैं। देखिए दिया एक एक एक, पहले क्या करना, एक को लिखना, एक लिख लिए। फिर दो को आगे से तू दो लेना है तो दो हमारा दो, दो हो गया, एक दो दो हो गया। फिर आगे से इसको तीनों को लेना है तो तीन हो गया, ठीक है। अब देखिए फिर क्या करना, इसको छोड़ देना है, इसको लीजिए आप, कितना आया, दो आया। फिर इसको छोड़ करके इसको लिखना आपका ए आ गया। देखिए यही आंसर आ गया आपका। ये दोस्तों trick है, ठीक है, लेकिन हम ज़्यादा डिटेल नहीं बता रहे, बस आप इतना समझ लीजिए, समझ लीजिए कैसे आया है। अगर उसी प्रकार से देखेंगे हमारा ये इस क्वेश्चन को, लेकिन दोस्त, दोस्तों इस ये हमारा trick कहाँ अप्लाई होगा, जहाँ पर वन वन मतलब एक एक ही रहेगा सब जगह पर, वहीं पर अप्लाई होगा, और कहीं मत लगाइए इस क्वेश्चन trick को। देखिए क्या हमारा, देखिए पांच बार दिया, एक दो तीन चार पाँच, पांच बार दिया है तो एक पहले आ गया, इन दोनों को जोड़ेंगे कितना आ गया, दो आ गया। फिर इन तीनों को जोड़ेंगे कितना आ गया, तीन आ गया। फिर इन चारों को जोड़ेंगे आ जाएगा चार, फिर इन को जोड़ेंगे आ जाएगा पाँच। फिर आगे से एक एक छोड़ते जाएंगे, अब एक को छोड़ेंगे कितना बचा हमारा चार, फिर एक को काटेंगे कितना बचा तीन, फिर एक को काटेंगे बचा दो, फिर एक को काटेंगे बचा एक। यही हमारा हो जाएगा आंसर। देखिए ये हमारा हो जाएगा आंसर, एक दो तीन चार पाँच चार तीन दो एक। समझ में आया दोस्तों कैसे आया? तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए पैटर्न को देखते हुए ये क्वेश्चन का आंसर ऐसे हो जाएगा। समझ में आया? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था। ये क्वेश्चन, अ, दो CTET नहीं दोस्तों, यूपी टेट में भी पूछा जा सकता है, ध्यान दीजिएगा। अब देखिए छठवां क्वेश्चन हमारा क्या है, सैंतीस सौ उनसठ गुणे पंचानवे सौ तिहत्तर में का के गुणनफल में दहाई अंक और इकाई अंक का योगफल है। दो हज़ार बारह में क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखिए आपको दिया था तीन हज़ार सात सौ उनसठ नौ हज़ार पाँच सौ तिहत्तर में दहाई अंक पूछा है, तो क्या करेंगे हम ऐसे लिख कर कर देंगे गुणा, लेकिन कहाँ तक करेंगे, हमको दहाई अंक तक लेकर लेना है। तो सात नवा तीन नवा सत्ताईस, तीन तीन पच्चीस पंद्रह दो सत्रह। अब देखिए सात नवा तिरसठ के तीन, बस इतना हम लिख लेंगे। और सात जोड़िए, सात तीन दस, दस के शून्य आ गए, दोनों को जोड़ लीजिए, आपका शून्य प्लस सात कितना आ जाएगा, अब हमारा आ जाएगा सात, तो हमारा सात हो जाएगा आंसर।
तो हमारा देखिए किस क्वेश्चन में हमारा ऑप्शन नंबर डी में, ऑप्शन नंबर डी वाले विकल्प का आंसर सही हो जाएगा। अब देखिए आगे हम देखते हैं सातवां क्वेश्चन। सातवां क्वेश्चन क्या है, दो अट्ठावन पी एम से चार घंटे उनसठ मिनट पहले का समय क्या है। अब दो अंश अट्ठावन पी एम से चार घंटे पहले का समय आपको निकालना है, तो कैसे निकालेंगे इस क्वेश्चन को आप हल करिए पहले अपने से। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों ने इस क्वेश्चन को हल कर लिया होगा। तो देखिए कैसे करेंगे, आपको दिया है दो अट्ठावन पी एम और से बारह पी एम, ठीक है। तो आप लोग क्या करिए, दो अट्ठावन पी एम को अगर हम चौबीस घंटा में चेंज करेंगे तो हम इसमें बारह को देंगे जोड़, या दो अट्ठावन को अगर हम पी एम में चेंज, पी एम है इसको हम चेंज करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, बारह में बारह में जोड़ देंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, चौदह अट्ठावन हो जाएगा। यहाँ तक समझ गए आप लोग? भैया बारह दो चौदह होता है, चौदह अट्ठावन हो जाएगा ना। अब चौदह अट्ठावन में से चार घंटा उनसठ मिनट निकालना है, तो अट्ठावन में से उनसठ तो आपका घटबे नहीं करेगा। तो अब देखिए चौदह में से एक उधार लेंगे, लेकिन वो एक घंटा उधार देगा, और एक घंटा बराबर आप जानते हैं कितना होता है, साठ मिनट। और यहाँ अट्ठावन मिनट था, तो अट्ठावन मिनट यहाँ से और यहाँ उनसठ मिनट घटाना है तो उनसठ मिनट ऐसे घटा लीजिए सीधे। अब देखिए साठ में से जब उनसठ घटाएंगे तो एक बचेगा, और अट्ठावन में एक जोड़ेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, उनसठ। ये समझ आया घटाने नहीं आया, आ गया ना घटाने। भैया इन दोनों को जोड़ा गया है, ऐसे देखिए सीधा कर लेते हैं। यहाँ देखिए पहले एक मिनट ये चौदह एक मिनट इसको उधार देगा तो ये साठ हो जाएगा, प्लस अभी मिनट मिनट घटा रहे हैं, सिर्फ मिनट घटा रहे हैं, और प्लस अट्ठावन हो जाएगा माइनस उनसठ हो जाएगा। अब अट्ठा यहाँ घटाए साठ में से उनसठ घटेगा कितना आ जाएगा एक, और प्लस अट्ठावन हो जाएगा तो अट्ठावन एक उनसठ मिनट हो जाएगा। यहाँ तक आप लोग समझ गए ना कि उनसठ मिनट कैसे आया। अब यहाँ चौदह की जगह पर क्या बचेगा तेरह, तेरह में से नौ, तेरह में से चार घटेगा तो हमारा क्या आ जाएगा नौ। तो हमारा नौ मिनट उनसठ, नौ बज के उनसठ ए एम पर हमारा टाइम होगा। तो हमारा देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे अगर हम देखें, देखिए आठवां क्वेश्चन, यही क्वेश्चन था आपका जो स्क्रीन पर था, जिस क्वेश्चन को आपने देखा है। क्या यदि एक ऑपरेटर, यदि एक ऑपरेटर को निम्नलिखित रूप में परिभाषित किया जाए, ठीक है, एक सिंबल है प्लस मान लीजिए, जो भी मान लीजिए, ठीक है, गोला प्लस क्या बोलते हैं इसको, नाम ही नहीं पता हमको। अब देखिए क्या है, तो चार आ, सिंबल, चार जो सिंबल है, तीन बराबर चार प्लस पाँच प्लस छः, पाँच सिंबल चार बराबर पाँच प्लस छः प्लस सात प्लस आठ, छः सिंबल चार बराबर छः प्लस सात प्लस आठ प्लस नौ, तो आपको निकालना है एन सिंबल आठ का मान क्या होगा। लगाइए, क्वेश्चन आ जाएगा। चलिए हम ही बता देते हैं। अब देखिए, देखिए क्या है ये क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। चार सिंबल तीन का मान है चार प्लस पाँच प्लस छः। तो देखिए चार को अगर मान लें एन, ठीक है, चार को मान लें अगर एन, तो हमारा यहाँ चार की जगह पर एन है, पाँच जगह पर एन प्लस वन है, छः की जगह पर एन प्लस टू है, अर्थात चार प्लस तीन बराबर चार सिंबल तीन बराबर क्या हो जाएगा हमारा चार प्लस पाँच प्लस छः। ये कुछ समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा आपको? नहीं आ रहा तो रुकिए नीचे दिखाते हैं, अभी आपको बताते हैं। अभी देखिए पाँच सिंबल चार बराबर पाँच प्लस छः प्लस सात प्लस आठ, ये समझ में आ रहा है। तो पाँच सिंबल चार को हम क्या लिख सकते हैं, पाँच, अरे इसको देखिए पाँच लिख सकते हैं ना, छः को क्या लिख सकते हैं पाँच प्लस एक, सात को लिख सकते हैं पाँच प्लस दो, आठ को लिख सकते हैं पाँच प्लस तीन। अब अगर हम पाँच को मान लें एन, तो एन हो जाएगा, एन प्लस वन हो जाएगा, एन प्लस टू हो जाएगा, एन प्लस थ्री हो जाएगा। यहाँ तक समझ गए। अब देखिए हमारा तीन तक क्यों गया, एन बराबर हमारा ये देखिए चार है, तो एक टर्म हुआ एक, एक टर्म हुआ दो, एक टर्म हुआ तीन, एक टर्म हुआ चार, चार टर्म देखिए बनेगा आपका। क्या तक क्लियर हो गया। अब देखिए उसी प्रकार देखिए एन, अगर एन बराबर चार है तो चार टर्म, और इसके पहले वाला क्वेश्चन दिखा देते हैं। यहाँ देखिए हमारा एन बराबर कितना था, तीन था, तो यहाँ देखिए तीन टर्म, एक दो तीन, चाहे यहाँ देख लीजिए एक दो तीन, तीन पद था, तो तीन था तीन पद था, चार था चार पद है। एन को आगे वाली संख्या में एक जोड़ा गया, धीरे धीरे एक एक जोड़ करके लिखा गया। तो आपको हमको अब निकालना है एन प्लस एट का मान, ठीक है। तो पहले हमारा हो जाएगा एन, उसके बाद एन प्लस वन, इसके बाद n plus two, n plus three, n plus four, n plus five, n plus six, n plus seven हो जाएगा। और सबको जोड़ देंगे तो N plus N symbol eight का मान हमारा क्या हो जाएगा, सबको जोड़ेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एन का मान हो गया आठ एन, और सबको जोड़ देंगे तो हमारा आ जाएगा अट्ठाईस। तो यही पर हमारा हो जाएगा एन प्लस एन सिंबल आठ बराबर एन आठ एन प्लस अट्ठाईस हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो अब देखिए ये हमारा किस क्वेश्चन में है, देखिए तो ये हमारा हो जाएगा सी वाले ऑप्शन में सही हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये रहे वीडियो, और ये दोस्तों जितने क्वेश्चन लिए गए हैं क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर पेपर से आपसे क्वेश्चन लिए गए हैं, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना प्रैक्टिस करते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।